आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास बन का EBS प्रिविएस क्लास में हमने रिविजन एक्सराइज 5 कर लिया था आज हमें करना है रिविजन एक्सराइज 6 फिर्स एक्सराइज 1 अजलस उसा समय दिशन 9 वाद है और है पृच्च में भारबर इसका होगा बार भार थार्ड धाण कीव जा स्पार्ड किवस बूल दॉड दॉड mmm थार्ड में होगा शीप ठीक है? नेक्स्ट कोश्चिन नमबर बी फिल इन दा ब्लैंक्स आन दिवाली, पिपल डेकोरेट देयर हाउसे विद लैंप, दियाज और रंगोली फस्ट में होगा लैंप, दियाज और रंगोली कोश्चिन नमबर टू, स्माल और बुशी प्लांट्स आर कॉल श्रब्स सेकेंड में होगा बुशी थर्ड, एरो प्लैंस, कैरियर्स, ओवर लॉंग डेस्टेंस, इन वेरे शॉर्ट ताइम थर्ड में होगा एरो प्लैंस कोश्चिन नमबर सी, सरकल दा ओड वन, फर्स्ट मार्केट, बैंक, स्कूल और प्लैंस, ये सब क्या है, हमारे नेबर्स है प्लैंस तो, ये हमारा लैंड फॉर्म हो गया, तो ये अलग है, ठीक है सेकेंड, स्पैरो, बीयर, पैरेट, हैं, ये स्पैरो, पैरेट, हैं, ये सब क्या है, ग्रिन इटर्स है, लेकिन बीयर क्या है, फ्लैश खाता है, ठीक है, तो ये सब से अलग है थर्ड शिप, ट्रेन, कार, बस यह सम लेंड ट्रांसपोर्ट है लिकिन शिप क्या है? बाटर ट्रांसपोर्ट है यह अलग है यहाँ पर हम लोग इससे सर्कल कर देंगे कोश्चन नमर डी, आंसर दा फॉलोईं कोश्चन यह जितने भी कोश्चन है इसको मैंने अलड़ी कॉपी में करा दिया है आप लोग इससे अपने कॉपी में लर्न करके लिख लेंगे ठीक है? अब हम लोग लास्ट कोश्चन करेंगे इसका कोश्चन नमर ई, आइडेंटिफाई दा पिच्चर यह जो पिच्चर दिये इससे हम लोग को आइडेंटिफाई करना है तो यह है इस्पिनेक, यहां पर लिखेंगे इस्पिनेक फिर सेकेंड में बरो है और उसमें कॉन है रैबिट आप लिखेंगे रैबिट इन बरो और यह है मांटेंज तो यह था हमारा रिविजन एक्सराइज 6 इसको आज हमने कंप्लीट कर लिया है आप लोग इसे अपने बुक में अच्छे तरह से कर लेंगे अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके आगे का बढ़ेंगे